Hello friends, मैं हूं केपी सिंह, आप देख रहे हैं मेरा चैनल पढ़ोगे तो बढ़ोगे। अगर आप सीखना चाहते हैं रोज़ कुछ नया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आप तक पहुंचे वीडियो सबसे पहले। तो मैं लाया हूं आपके लिए class twelfth exercise 3D का Part 3, जिसमें आज हम लोग सीखने वाले हैं क्वेश्चन नंबर 10 से। उससे पहले एक जानकारी आपको दे देते हैं कि क्लास ट्वेल्थ का 2022-23 के लिए न्यू बैच स्टार्ट हो चुका है, जो शाम को 7 बजे प्रॉपर आपको वीडियो मिलती हैं क्लास ट्वेल्थ की, तो आप उसको ज्वाइन कर लें। ज्वाइन करने के लिए आप इस नंबर पर बहत्तर पचहत्तर सत्ताईस सतहत्तर पचानवे इस नंबर पर व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं और अपना नाम, क्लास का नाम और ईयर ज़रूर लिखकर भेज दें, जिससे आपको ग्रुप में ऐड कर दिया जाए, जहां पर हम आपको चैप्टर वाइज चैप्टर नोट्स भेजते जाएंगे, पीडीएफ नोट्स भेजेंगे और उससे आप अपनी पढ़ाई कर सकते हैं। तो अपने आप नोट बनाएंगे और साथ में पीडीएफ नोट भी अपने आप सेव रखेंगे। तो चलिए हम लोग चलेंगे क्वेश्चन नंबर 10 पर। तो क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 10 में, एक आव्यूह ए है जिसमें लिखा हुआ 3 माइनस एक माइनस चार दो, ये आव्यूह ए है। हमें निकालना क्या है, ए इनवर्स निकालना है, वो भी पंक्ति रूपांतरण या स्तंभ रूपांतरण से लगाना है। हम लोग पंक्ति रूपांतरण ही लगा रहे हैं। तो हमें मालूम है कि क्या लिखेंगे, चूंकि A equal to I A होता है, ए का मान है 3 माइनस एक माइनस चार दो बराबर आई का मान है 1 0 0 1 और ए ऐसे रहेगा। अब जहाँ पर हमको ए दिख रहा है यहाँ पर हमको आई बनाना है, तो धीरे धीरे हम कन्वर्ट करेंगे इसको आई में। तो सबसे पहले हम कह सकते हैं कि जहाँ पर हमको, हमारे पास 2 है, यहाँ पर हमको 1 चाहिए। R two change R two plus R one, तीन माइनस एक, और जब इसको जोड़ेंगे तो माइनस एक यहाँ पर और एक यहाँ पर बराबर, यहाँ जब जोड़ेंगे तो एक जीरो ऐसे रहेगा, यहाँ पर आ जाएगा एक और यहाँ पर आ जाएगा एक इंटू ए।
अब देखिए ऊपर हमको जीरो चाहिए, R one change R one plus R two, या हम ऐसा करें यहाँ पर तीन की जगह पर एक बनाने के लिए, चलिए पहले ऐसे कर लेते हैं। तो जब जोड़ेंगे तो तीन में से एक चला जाएगा दो, एक में से एक चला जाएगा जीरो, यहाँ पर आ जाएगा माइनस एक और एक। आर वन चेंज कर रहे हैं, एक एक दो, जीरो में एक जोड़ेंगे एक, एक एक, ऐसे रहेगा। अब देखिए जहाँ पर हमारे पास दो है वहाँ पर हमको एक चाहिए, तो R one change R one को भाग कर रहे हैं दो से, तो दो को दो से भाग करेंगे एक आ जाएगा, जीरो को दो से भाग करेंगे जीरो रहेगा, माइनस एक और एक बराबर में क्या होगा, दो को दो से भाग करेंगे एक आ जाएगा, एक को दो से भाग करेंगे एक बटे दो, एक ऐसे ही एक ऐसे ही इंटू ए। अब देखिए क्या करेंगे, are to को चेंज कर लेंगे, R two change R two plus R one, तो एक जीरो ऐसे रहेगा, माइनस एक में एक जुड़ गया जीरो और ये एक, यहाँ पर एक और एक बटे दो यूं ही रहेगा। जब यहाँ जोड़ने आएंगे तो बन जाएगा एक एक दो और एक में आधा जोड़ देंगे तो डेढ़ हो जाएगा, यानी तीन बटे दो इंटू ए। अब हमारे पास ये आई बन गया है, तो अतः ए इनवर्स का मान कितना आ जाएगा, एक, एक बटे दो, दो, तीन बटे दो। तो इस तरीके से हम लोग क्वेश्चन नंबर दस लगा सकते हैं। बढ़ जाते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह की तरफ। आव्यूह ए दे रखा है दो माइनस छः एक माइनस दो।
निकालना हमको ए इनवर्स है, तो हम जानते हैं A equal to I A होता है। ए का मान है दो माइनस छः एक माइनस दो, आई का मान है एक जीरो जीरो एक इंटू ए। ये हमारा ए और आई ए आ चुका है। अब देखिए क्या करेंगे, धीरे धीरे हमें इस ए को कन्वर्ट कर लेना है आई के रूप में, लेकिन हम सभी संख्याओं को एक साथ टारगेट नहीं करेंगे, ये याद रखिएगा। पहले हमने इस दो को एक बनाने की कोशिश करी, R one change R one minus R two, R one में से are to, दो में से एक गया एक, माइनस छः में से प्लस का दो जाएगा तो माइनस का चार, एक और माइनस दो ऐसे ही, एक में से जीरो जाएगा एक, जीरो में से एक गया माइनस एक, जीरो एक इंटू ए। अब देखिए क्या करेंगे, Are to change कर लेंगे, R two change R two minus R one, एक माइनस चार, एक में से एक गया जीरो, माइनस दो प्लस का चार, तो यहाँ दो बचेगा। अब देखिए एक माइनस एक ऐसे लिख लेंगे, are to में से आर वन को घटा रहे हो तो एक जीरो में से एक गया माइनस एक और एक माइनस एक तो यहाँ पर आ जाएगा दो इंटू ए। क्लियर है। अब हम क्या कर लेंगे, R one change R one plus two into R two. तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर देखिए दो से गुणा करके आर वन में जोड़ेंगे तो एक का एक रहेगा, दो दूनी चार माइनस चार प्लस चार जीरो हो जाएगा, जीरो ऐसे दो यूं ही बराबर माइनस दो प्लस का एक तो माइनस का एक, दो दूनी चार माइनस का एक प्लस का चार तो तीन आ जाएगा, माइनस का एक और दो इंटू ए। अब देखिए are to को चेंज करेंगे और कैसे चेंज करेंगे, R two divide by two, एक जीरो जीरो एक माइनस एक तीन माइनस एक बटे दो और दो को दो से भाग करोगे एक इंटू ए। तो जब हमारे पास ये यहाँ पर आई बन जाएगा तो हम ए इनवर्स लिख देंगे, अतः ए इनवर्स बराबर माइनस एक तीन माइनस एक बटे दो और एक। तो ये हमारे पास आ जाएगा ए इनवर्स। ठीक है, अब हमने आपको लगभग लगभग सारे क्वेश्चन बता दिए हैं। अब आपको हम होमवर्क दे देते हैं, क्योंकि सारे क्वेश्चन बारह तेरह ये दो आपके एच डब्ल्यू हैं, इनको आप अपने आप लगाइएगा। ठीक है, इनको आप अपने आप लगाइएगा तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, जो भी डाउट है वो ज़्यादा क्लियर हो जाएंगे। अगर आप नहीं लगाएंगे तो डाउट वो डाउट ही बने रहेंगे। तो बारह तेरह होमवर्क दिया है, चौदहवां क्वेश्चन हम आपको बता देते हैं। तो क्वेश्चन नंबर चौदह में क्या दिया गया है, एक आव्यूह ए दिया गया है, दो एक चार दो, ये हमको ए दिया गया है और हम जानते हैं ए इक्वल टू आई ए होता है, आई का मान वन जीरो जीरो वन होता है इंटू ए। तो हम क्या करेंगे, हमारे पास ये जो ए है इसको आई में कन्वर्ट करेंगे।
तो आई में कन्वर्ट करने के लिए देखिए क्या करेंगे, पहले हम are to को छोटा कर लें, तो R two change, R two में से टू इंटू आर वन घटा रहे हैं, तो जैसे घटाएंगे तो दो एक, दो की दो से गुणा चार, चार में से चार गए जीरो, दो में से दो गए जीरो, एक जीरो, तो माइनस दो यहाँ पर आ जाएगा और एक इंटू ए। अब यहाँ पर ज़रा देखिए, इस आव्यूह में पूरी एक पंक्ति जीरो हो गई है। Are to आप देख सकते हैं, are to देख लीजिए कितना है, जीरो है। अगर are to zero zero है यानी पूरी पंक्ति आपकी शून्य है, तो ये कह दीजिए आप कि इसका ए इनवर्स निकालना संभव नहीं, अतः ए इनवर्स संभव नहीं है। क्लियर है? तो इस तरीके से हम लोग क्वेश्चन नंबर चौदह लगा सकते हैं। बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर पंद्रह की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए क्या कह रहा है कि यदि ए तथा बी एक ही क्रम के व्युत्क्रमणीय वर्ग आव्यूह हों, व्युत्क्रमणीय हैं और कैसे हैं, वर्ग आव्यूह हों, तो सिद्ध कीजिए। क्या सिद्ध करना है, ए बी का whole inverse B inverse into A inverse. अब देखिए कैसे क्वेश्चन शुरू करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बात जान लीजिए कि ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको तैयार कर लीजिएगा, बोर्ड एग्जाम में ये निश्चित आएगा। तो हम जानते हैं चूंकि चूंकि A B into ए बी का होल इनवर्स बराबर आई। ये कहाँ से आ गया? किसी भी आव्यूह के उसके व्युत्क्रम आव्यूह से गुणा करने पर आंसर इकाई आव्यूह अर्थात आई बन जाता है। जैसे ए इंटू ए इनवर्स बराबर आई होता है, B into B inverse equal to I होता है, C into C inverse equal to I होता है, तो A B into A B का होल इनवर्स बराबर भी आई होगा। तो हमने क्वेश्चन यहीं से स्टार्ट किया। अब हमें धीरे धीरे इस ए बी को हटा देना है, ए को हटाना है, बी को हटाना है। तो कैसे हटाएंगे? दोनों पक्षों में ए इनवर्स से गुणा, A inverse A B, A B का whole inverse A inverse into I. A inverse A क्या होता है? आई होता है, तो I B into A B का होल इनवर्स, ए इनवर्स की आई से गुणा होगी तो ए इनवर्स बन जाएगा। किसी भी आव्यूह की आई से गुणा कराने पर आव्यूह पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, और आई बी की गुणा कराएंगे तो ये बी बन जाएगा। अभी हमने बताया कि किसी भी आव्यूह की आई से गुणा कराने पर उसके पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। अब हमें इस बी को गायब करना है, तो कैसे गायब करेंगे? दोनों पक्षों में बी इनवर्स से गुणा, बी इनवर्स बी लिखा हुआ है, ए बी का होल इनवर्स बराबर A inverse, B inverse B का मान आई, ए बी का होल इनवर्स बराबर, यहाँ पर बी इनवर्स छूट गया है, B inverse into A inverse. अब देखिए ये जो आई है, जब आई की ए बी के होल इनवर्स से गुणा होगी तो क्या बचेगा? ए बी का होल इनवर्स बराबर B inverse into A inverse.
ये हमारा उत्तर आ गया है। ये तैयार रखें, बिल्कुल भी इसको भूले ना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, और इसको आप अच्छी तरीके से तैयार कर लीजिए। देखिए यही प्रश्न, यही प्रश्न आपके सामने ऐसे भी आ सकता है कि दिखाएं कि एक मैट्रिक्स, एक मैट्रिक्स या आव्यूह का व्युत्क्रम अद्वितीय होता है। ये एक प्रमेय है। ये क्या है? एक प्रमेय है। तो यही प्रश्न अगर हम यहाँ पर लगा देंगे तो हमको पूरे नंबर मिल जाएंगे। क्लियर है ना? तो इसको ज़रूर तैयार रखें, क्योंकि प्रश्न ये कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, बोर्ड एग्जाम में कम से कम बीसों बार ये पूछा जा चुका है। बढ़िया तरीके से इसको तैयार कर लें। आज की क्लास में हम लोग इतना ही रखेंगे। नेक्स्ट क्लास में क्वेश्चन नंबर 16 से हम लोग थ्री क्रॉस थ्री का व्युत्क्रम निकालेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और उसको हल करेंगे। आज की क्लास में इतना ही। अगर मेरा बताया हुआ आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you for watching.